हलो आश्टुरेंस माँ विकाश और मैं आप से विकार नॉलिज वीम यूटीब चैनल के एक नए वीडियो में पुर्यान श्वागत करता हूँ आश्टुरेंस आज की वीडियो में मैं क्लास 12 के विद्यारतियूं के लिए यूपी बोडियाम 22 का भहुत तिक विज्ञान का क्वेश्टन पेपर आपको सो करने वाला हूँ तो आप दिरूर हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन करेज़ेगा इसका लिंग इस वीडियो के डिस्ट्रिप्सन में है तो देख सकते हैं यहां बहुत तो इस साइड भी है तो इसे भी आप पढ़ सकते हैं और नीचे यहां पर जो है सेम वही निर्देश जो हिंदी में आ पर सकते हैं तो जल्स मा आपको जिद्खादर ता हूं इसके बाद सीधे हम क्यों चलते हैं इसके बाद देख सकते हैं आपका पहले वाला जो क्वेस्टन हैं बहुत भी कल्पी है यानि कि आपको question number first के अंतरगत बहुत भी कल्पी प्रस्ण देखने को मीर रहा है तो इसमें देख शकते हैं को वाला प्रस्ण की इस तरह से पूछा है और इसमें जो सही भी कल्प है आप उसका चुनाव करके जो है कमेंट के माध्यम से send कीजेगा जो विद्यार्थी इस question paper क को जाम में फेस की हैं वे भी इसका जो एंसर टीक की हैं हमें कमेंट के माध्यम से send करें और जो विद्यार्थी जो है जिनका पेपर अलग था लेकिन वह इस question paper को देख रहे हैं तो वे भी इस question paper में जो बहुत भी कल्पी प्रस्ण पूछे गए हैं उनका answer कमेंट के माध्य से send करें ठीक है इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे जो प्रस्ण उनको देखते हैं तो सेम आपको यहां पर देख शकते हैं वही question English में भी लिखे गए हैं तो आप इन्हें वीडियो को रोक कर पढ़ लीजेगा और अच्या तक के जो आपके बहुत कल्पी प दिखा दे रहा हूं ताकि आप लोग comment करें सर आप English में question नहीं दिखाते हैं इसके बाद आपका section B जो है start हो रहा है तो इसमें देख सकते हैं करके यहां पर जो है आपसे प्रश्ण पूछा गया है तो किस तरह से question पूछे गया है आप हमें comment करके बताएगा कि यह question आपको difficult लगे या फिर या फिर आपने इनका answer अच्छे से लिखा की नहीं इसके बाद same question आपको इस side English में भी देखने को मिलेगा तो इन्हें आप जो है अच्छे से देख लीजे और जैसा कि मैं आपको बतारा चाहूंगा कि यदि आप जो है रासायन विज्यान का question paper देखना चाहते हैं तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन कर लेजेगा वहां पर जो है मैं paper का लिंक जो है वह सेयर कर दूंगा ठीक है इसके बाद यहां पर देख सकते हैं आपका जो है section C start हो रहा है इसमें question number 13 देख सकते हैं आपका कोख करके question पूछा हुआ है तो यह देख लिजिए ऐसे काफी difficult question पूछा नहीं गया है जो मैंने model paper शो किया था आपको अगर आपने उससे थोड़ा practice किया होगा तो आपको थोड़ा बहुत help मिला होगा कि इसके बाद question का सेश भागिस साइड है इंग्लिस में देख लिजिए इसके बाद आप खंड दा यारी section D आपका स्टार्ट हो रहा है यहां पर देख लिजिए चौथा का करके किस तरह से question पूछा गया है और comment करके यह भी बताएगा कि आपका यहीं पेपर था कि आप फिर डिफ्रेंट था तो जो विद्यार थी कच्छा बारमी इस सेशन में गये हैं उनके लिए यह question paper important होगा ताकि उन्हें आइडिया मिल जाए कि किस तरह से question जो है फूछे जाते हैं physics के question paper में और अगर आपका जो है इंगलीज का जो है पेपर अगर 13 प्राइल को है तो हमारे इस चैनल से आप इंगलीज के इच्छी त्यारी कर सकते हैं और रासान विज्ञान का अगर आपको previous year का question paper चाहिए तो भी हमारे चैनल के साथ बने रहें आपको वह पेपर भी मैं आपको उपलब्द करा दूंगा और साथी साथ model paper भी तो देख लिजे किस तरह से आपका question पूछा गया है दोनों वर्जन में आपका question दिया गया है हिंदी और इंगलीज दोनों में तो किसी भी language में आप जो है अच्छे से समझ सकते हैं इन questions को देख लिजे यहाँ पर question number 5 का कौख देख सकते हैं यहाँ पर आपका पूछा गया है गहाँ वाला question भी देख लिजे और यह आपका गहाँ वाला भी और comment करके बताईएगा हमें जरूर कि आपका paper कैसा गया और आपको यह paper easy लगा या फिर difficult क्योंकि हमारे चैनल से ज्यादा थे हैं क्लास 12 की हैं क्योंकि हमारे चैनल पर इस्पेसली क्लास 12 का इंगलीज का प्रिपेरिशन बोड़ी आमके लिए करा जाता है तो देख शकते हैं किस तरह से आपके question जो है पूछे गए है question number five जो आपका इस साइड इंगलीज में भी है तो इंगलीज और हिंदी दोनों वर्जिन में यह question paper है देख लीजे आप इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो खंड यह जो है अर्थार सेक्षन इस्टार्ट हो रहा है इसमें question number six आप देख सकते हैं किस तरह से पूछा गया है अथवा करके भी question है आपका इसके बाद same यह question आपको यहाँ पर इंगलीज में दिखाई दे रहा है तो वीडियो रोक कर इन्हें आप देख लीजेगा ठीक है इसके बाद आप देख सकते हैं आपका question number seven इसमें भी अथवा करके आपको question देखने को मिल रहा है तो अथवाला प्रशनी side है मैं आपको दिखा देता हूँ side भी देख सकते हैं आपका अथवाला प्रशनी side है same यह question आपका इस side इंगलीज में भी है देख लीजे इसके बाद आपका question number eight है वाइस side है देख लीजे किस तरह से पुछा गया है इसमें भी अथवा करके आपको question देखने को मिल रहा है अगर एक प्रशनी आता है तो आप अथवाला कर सकते हैं और फिर से मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ यदि यहाँ पर देखा देता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं इसमें भी अत्वा करके आपसे question पूछा गया है इसके बाद देख सकते हैं question का सेस भागिज साइड भी है और question number 9 जो है आपका English में है देख लीजे यहाँ पर भी और इसके बाद आपका जो question number 9 complete होने के बाद यहाँ पर आपको कुछ भौतिक नियतांग दिया गया है ताकि आप जो है निमेरिकल साल्व करें तो आपको help मिल जाए देख लीजे आप तो एक्ट्रेंट से यहाँ था यूपी बोडिगाम 2022 के लिए class 12 का जो है physics का question paper जिसे मैंने आपको शो किया आप मुझे comment करके बताईए आपको यह paper कैसा लगा तो इंगलीज के अच्छी तरह त्यारी के लिए हमारे चैनल के playlist में चेक करें और कमेश्टी का अगर आप model paper देखना चाहते है यूपी बोडिगाम 2022 के लिए तुम्हारे टेलिग्राम चैनल को जोईन करें वहाँ पर मैं आपको थोड़े ही समय जो है कमेश्टी का link के share कर दू तक यह तक यह थैंक यो समच वाचिंग डिस वरियो नो तक यह समय